हलो डियर लेर्णर्स वेलक्म टू एम इंगलिस घ्लासिज तो आद हमारा टेंस गाला टॉपिक होगा यूज और एट का प्रयोग ठीक है इट का अर्थ क्या होता है यह और वह ठीक इटका अर्थ यह और वह दोनों के अर्थ में यूज होता है लेकिन आज का प्रयोग कहां कहां करने ध्यास रेखना इस प्रयोग के लिए ठीख है यह का परयोग वहां में नो यानकी जब वहां इट का पर्योग हूं किश संट में करने देते हैं सब्जिक के रूप में अगला तीन पॉइंट है ठीक है समय अगर वाक्य में समय आ गया वर्षा आ गया अभी तू आ गया मौसम आ गया ठीक है ठंदी गर्मी कुझाला अंधेरा ठीक है अगर अगर वाक्य में यह दिखें गर्मी ठीक तो समय वर्षा रितू मौसम ठंडी गर्मी उजाला अंधेरा ठीक है धूप छाव प्राकृति घड़नाय जैसे जो होती है वो सब्जब आ जाएंगी तब भी इट को सब्जेक के रूप में लिखते हैं और इट को हम कौन सा सब्जेक बोलते हैं इन्ट्रोबू जाफ फिसumya या फिर we 개ं सा यह द Immis कि वाक्व में इसका कोई द नहीं होता तो जब वाक में सब्जेक का कोई अर्थ नहीं जईसे वाक में सब्जेक एथि नहीं रहेगा तोंख फिसक्जेक की अ पढ़ने लिखेंगे तो अब उसका अंध हुआ जैसे पहले निर्जी वाला देखते हैं कि यह कि लिखे कोई चीज मेज पर एक स्याही की दवाद है पूरी हुई है तो अब जैसे मेज पर एक स्याही की दवाद है तो किसी के होने और नय होने की बात कर दाए तो जब किसी के होने और नय होने की बात करेगा तो सब्जेक के रूप में क्या रिक देंगे देर परजेंट में है इस देर इस क्या दवाद एंग इंक पॉर्ट कहां मेज पर उसीट के वह तो तो दवात क्या है निर्जारी चीज है इसे लिए क्या लगा देंगे वह अन मतलब वह क्या रिक लिक है इट अब भरी हुई है पैसी वाय सोजाएगा इट इस फेल किसे विद मने से इंक मने स्याही इस तरीके से निज्जिव के रिए क्या लिखेंगे इट क्या पर्योग करेंगे जब आक में सब्जेक्ट ना हो तब देखिए जैसे लिख दिया पच्छियों को मारना पाप है या अगला ले दिये पहाड पर चढ़ना कठिन है अब इसको हम ट्रांस्लेट करें कि यहां पर थार्ड ना है तो पच्छियों को मारना पाप है सब्जेक्ट इस एट जिए जिए सीफ़ करना पक्षियों को मारना तो ना नहीं नहीं आ गिया तो तू लगा करके वर्व का फॉट्स फॉर्स फॉर्विश्ट नुकिल को दर बर्स है और यह अगला लिखेंग पहार पर चाहना कटीन है तो इसका लिखेंगे इट इस हार्ड कटीन है क्या करना चाहना तू क्लाइब पहार पर दा माउंटेन तिसे अब यह समय होगे वाला देख लेते हैं दीन इसमें दीन भी आता है यह दीन महीना साल का नाव दीन महीना साल यह तीनों का नाव जैसे आज आज कौन सा दिन है आज मंगलवाद है अगरा लिख लेते हैं कल बुद्धवा था जैसे लिए जुलाई का महीना था तो यह सब यह ट्रांसलेशन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है बोर्ड के परपस से ठीक है क्यों क्योंकि आप बोर्ड में जब पैराग्राफ वाला ट्रांसलेशन देखेंगे ठीक है तो उसमें शुरुवात में यही सब रहता है कि एक राजा था वह बड़ा निर्दाइधा उसका नाम सैतान सिंग था ठीक है तो यह सब कहानी ऐसे पैराग्राफ में ऐसे ही होता है अधितर या तो उसमें B का प्रयोग होगा, या तो हैव का प्रयोग होगा, या तो इट से शुरू होगा, या फिर देर से शुरू होगा, तो कहां परग्राप की शुरुवात ही ऐसे ही वाक्यों से होता है, ऐसे ही प्रयोग से, तो इसलिए ये सारे प्रयोग हम पढ़ाते हुए चल किनारे से इसको ध्यान से पढ़ना आप लोगों को जिसको कम जिसको कमी निकालना रहेगा कि बहुँ छोटा है एक कम गूश दे रहे हैं कम दिक रहा है बड़ा दिक रहा है तो बहुँ बरदास करो अनहीं तुपड़ो ठीक है आदेखो आज मंगलवार है अब कहना आज तो अब हम क्या करें इसमें है लिखा हुआ है तो तुमको बढ़ाना पड़ेगा ठीक है सब्सक्राइब क्या लिखेंगे इट और यह है कि जब हम इट का परियोग करते हैं तो इट के साथ एक ध्यान लगना है पर्जेंट में क्या लगता है इट ठीक और बास्ट में क्या अवे उल्मावाव की हुआ है तो आ कंशी इसले इस आठीक यहा है अच्सक्राइल डैस्राइब श्क्तर का लिखते हैं मैं फेटनेस यह लेंडेसदे लेकिन पढते हैं फेल इकल का लिखेंगे एस घर दे अभी युलाई वला अधर चला जाएगा इट वाज दा मन्त अफ जुलाई इट वाज दा मन्त अफ जुलाई और इट इस मंगल वार्दा क्या लिखेंगे तुजडे आज क्या लिखेंगे टुडे ठीक है तो यह है उस वीडियो आज मंगल वार्दा इट इस टूज दे तूजडे या टूडे इस टूजडे कल बुद्धवार था It was Wednesday, Saturday July का महिना था It was the month of July December का महिना था It was the month of December तो कुछ और example बता दे रहा है जैसे घड़ी में समय में के लिए भी आ जाता है घड़ी में समय के लिए जैसे कहेंगे मेरी घड़ी में दस बज रहे हैं ठीक मेरी घड़ी में दस बज रहे हैं या दस बजे हुए हैं दस बजा है ठीक है कुछ भी लिखा रहेगा Translation वही स्थेम होता है सब्जेक्ट का लिए इस समय के बारे बात हो रही है इस सब्जेक्ट लिए पर्जेंट में है इस लगा दिए टाइम क्या रहे टेन ठीक लगाते हैं बाई इन नहीं लिखेंगे ठीक है घड़ी में समय बताने के लिए में की अंग्रीदी क्या रगाते हैं बाई मेरी घड़ी का क्या लिए माई वाच टेक्ट बाहर या गर्मी ठंगी वाला वेडियों आज बहुत गर्मी है ठीक क्या लिखेंगे इट इस वेरी हॉट आज का टूड़े सर्दी का मौसम था सर्दी का मौसम था धीक पर इसकर जाब बनाना हो गया इस वाल आज सर्दी का मौसम थेंके ठंडी का मौसम है तो इस तरीचे सेkalömेle, present में रहेगा तो इस, past में तो उमीद है वीडियो अच्छा लगेगा समझ में आ रहा होगा तो बहुत अच्छी बात है बहुत दूयो चार लड़के अगर बढ़ियां से समझ लिए तो जानलो हमारा वीडियो बनाना धन्य हो गया ठीक है धन्यवाद